बेस्ट डेंटल कॉलेजिस इन पुने नमस्कार दोस्तों सौगत आपका हमारे चैनल पर जहां हम आप उच्छ शिक्षा और करियर से जुड़े मैत्व पून जान करी देते हैं मैं हूँ हैल्पिंग मुंडे और आज हम बात करेंगे पुने के बैतरीन डेंटल कॉलेजिस के बारे में जो 2024 में आपकी पहली पसंद बन सकते हैं तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं पुने अमिस्टा से इस शिक्षा का एक प्रमुक के अंदर रहा है और डेंटल शिक्षा के शेतर में भी यहां कुछ अधित्य संस्थान मुझूद है आए जानते हैं कौन से कॉलेज इस 2024 में बैतरीन डेंटल प्रोग्राम उफर करते हैं सबसे पहले बात करते हैं कॉलेज 1 भारती विद्यापी डेंटल कॉलेज एंड होस्पिटल की यह कॉलेज अपने उच गुण वरता वाली शिक्षा और अधुनिक सुरिधाओं के लिए जाना जाता है यहां के फेकलिटी मेंबर्स अनुभवी और इंडेस्ट्री में प्रसिद्ध होते हैं इस कॉलेज का डेंटल प्रोग्राम आपको थेओरी के साथ साथ प्रेक्टिकल अनुभवी करवाता है दूसरा कॉलेज है डॉक्टर डीवाई पार्टल डेंटल कॉलेज एंड होस्पिटल यह कॉलेज अपने अत्याधुनिक उपकरनों और रिसर्च के लिए प्रसिद्ध है यहां के कॉर्चस इंडेस्ट्री स्टेंडर्स के अनुषा डिजैन के गए हैं और यहां का वातावन शिखने के लिए बहुत ही उत्तम है कॉलेज नमबर तीन अम एरंगो वाला कॉलेज ओफ डेंटल साइंस एंड रिसर्च सेंटर भी एक बहतरीन विकल्प है यह कॉलेज अपने व्यापक कॉर्स स्ट्रेक्चर और प्रेक्टिकल प्रोजेक्स के लिए जाना जाता है यहां के स्टुडेंट्स को रिसर्च के बहतरीन अवसर मिलते हैं अब बात करते हैं कॉलेज नमबर चार सिन्ह गड़ डेंटल कॉलेज एंड होस्पिटल की यह कॉलेज अपने उच गुणवरता वाले शिक्षा और उटकरिष्ट के लिए प्रसिद्ध है यहां का डेंटल प्रोग्राम बहुत विस्तृत और प्रेक्टिकल औरियन्टेड है जिसमें आपको सभी आवश्यक तकनिकों और नोलेज का उनुबह मिलता है अंत में बात करते हैं हम कॉलेज नंबर पांच VSPM डेंटल कॉलेज एंड रिसर्च सेंटर की यह भी एक उत्रिश्ट विकल्प है यहां का कॉर्स कंटेंट बहुत ही कॉम्प्रियेंसिव है और यहां के लेब अध्यूनिक उपकरणों से बरे हुए हैं यहां पर आपको इंडेस्टरी प्रोजेक्ट्स और लाइव असाइमेंट्स का भी अनुबव मिलेगा तो दोस्तों यह थे पुन्य के कुछ बैतरी इन डेंटल कॉलेजिज जो आप दोचा 24 में अपनी डेंटल सिक्षा की पढ़ाई कर सकते हैं अगर आपको यह वीडियो थोड़ा सो भी पसंद आया होताँ इस वीडियो को लाइक करना ना बुले और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना बुले क्योंकि हम ऐसी इंफोर्मेटिव वीडियो जागे भी लाते रहेंगे धन्यवाद